नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं बिजनेस आज तक, आपके साथ हूं मैं नेहा बाथम। बिजनेस आज तक में हम आपको दिखाते हैं बिजनेस जगत की ताजा तरीन खबरें, लेकिन एक नजर सबसे पहले बिजनेस टॉप टेन पर। सोनी के साथ जी एंटरटेनमेंट की डील के रास्ते का ब्रेकर जी ग्रुप की सबसे पुरानी निवेशक Invesco बन गई है। Invesco के एनसीएलटी में जाने के बाद जी ग्रुप एनसीएलएटी पहुंच गया है और इस विवाद के बारे में जी ग्रुप के चेयरमैन Subhash chandra ने बिजनेस टुडे के मैनेजिंग एडिटर सिद्धार्थ सराबी से विस्तार से बातचीत की है।
नमस्कार, आज हमारे साथ शो पे जी ग्रुप समूह के Founder chairman एस्सेल ग्रुप जिन्होंने बनाया, Subhash Chandra जी हैं। सुभाष जी, आपका स्वागत है शो पे। आ, कुछ समय से Invesco जो एक investor है Zee Entertainment Enterprises लिमिटेड में एक जानी मानी जो चैनल है, वो आ, इस कंपनी में चेंजेस चाह रहा है। वो चाह रहा है कि board में फेरबदल हो और managing director and CEO Punit Goenka भी स्टेप असाइड करें। इस सारी परिस्थिति के पीछे क्या कारण है? ये ग्रुप आपके साथ investor ग्रुप Invesco 10-12 साल से जुड़ा हुआ था Subhash Chandra जी, ये स्थिति क्यों उत्पन्न हुई है?
सिद्धार्थ, बहुत धन्यवाद मेरे को आज तक पर बुलाने के लिए और मेरा आज तक के सभी दर्शकों को प्रणाम। इसको Invesco के माध्यम से कोई लोग एक clandestine वे में, यानी clandestine का हिंदी का अर्थ है गुप्त रूप से और अनैतिक तरीके से, गैर कानूनी तरीके से इसको हथियाना चाह रहे हैं। जिससे से हमारे पिक्चर आती थी नटवर लाल, वो नटवर लाल के तरीके से उसको हथियाना चाहते हैं। तो मैं आपके माध्यम से और आपके दर्शकों के माध्यम से Invesco को यही कहना चाहता हूं कि यदि आपके साथ कोई investor है जो कि आपकी भाषा से, आपकी बातचीत से लगता है, तो उसको ये कहिए, और वो भी जरूर सुन रहे होंगे ये बात, आपके दर्शक तो सुन ही रहे हैं, वो भी अवश्य सुन रहे होंगे।
जी। जी। जी।
मैं उनसे यही कहना चाहता हूं कि आप ओपन ओपन ऑफर करिए ना, मेरे पिचहत्तर प्रतिशत शेयर होल्डर्स को आप ओपन ऑफर दीजिए और कंपनी को ले लीजिए। आप सीधे रास्ते से आके उस लड़की के गले में वरमाला डालिए, हम भी ताली बजाएंगे, लेकिन आप उसको किसी और का चकमा दिखा के, झूठ से उसको गाड़ी में बिठा के अपहरण करना चाह रहे हैं, तो ये देश भारत है, ये ये बात नहीं होने देगा, ऐसा मेरा विश्वास है।
सुभाष जी, Invesco के पीछे किसका हाथ है जो आप संकेत दे रहे हैं? कोई स्वदेशी ताकत है, कोई विदेशी ताकत है?
आज तक, आज के दिन तो देखिए मुझे विदेशी ताकत ही लगती है, लेकिन डायरेक्टर जो उन्होंने प्रपोज किए हैं वो सारे भारतीय हैं। उनकी छानबीन अगर सेबी को करनी चाहिए और करनी चाहिए थी, वो आज तक चुप क्यों है मुझे समझ में नहीं आ रहा। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर को करनी चाहिए थी, वो नहीं कर रहे हैं। एनसीएलटी ये प्रश्न नहीं पूछ रहा है भाई कौन हो आप, इस देश में कानून है, टेक ओवर कोड है, उसके हिसाब से आप अपना कंप्लाई करिए, कानून के पूरी पूरी करिए, फिर एक कंपनी को टेक ओवर करिए। आप ऐसे पीछे से आके एक नटवरलाल के तरीके से एक, एक कंपनी को हथियाना चाह रहे हैं। आज तक इन्होंने जो रेगुलेटर हैं इन्होंने एक्ट नहीं किया है, पर मेरा जरूर विश्वास है कि आपके चैनल की बातें सुनकर, मेरी बात सुनकर, क्योंकि मैं भी चुप था, मैं भी आज पहली बार बोला हूं मीडिया में।
एक सवाल और आपसे सुभाष जी, आपने रेगुलेटर और इन सारी जो प्रोसेसेस की बात की, क्या सरकार द्वारा भी इस विषय में हस्तक्षेप करने के लिए ग्राउंड्स बन रहे हैं? क्या आप इस प्रकार की मांग करते हैं?
मैंने डायरेक्टली सरकार से मांग कुछ भी नहीं की है, लेकिन आज क्योंकि मैं आपके पास हूं, आपके मीडिया के साथ हूं, तो आज मैं आपके माध्यम से सरकार से विनती करता हूं कि इसमें वो हस्तक्षेप करे, इंटरवीन करे, सच्चाई को सामने लाए और जो निर्णय देश के कानून के अनुसार है उसको करे। और वो मैं क्या चाहता हूं, मैं केवल यही चाहता हूं कि Invesco के पास जो डील है, जो उन्होंने अपने अंदर छुपा के रखी है, उसको वो उजागर करें, ट्रांसपेरेंटली सामने लाएं। और फिर जो, क्योंकि ये कंपनी जो है, ये, ये इसकी ओनर कौन है? Subhash chandra नहीं है, पुनीत नहीं है, हम नहीं है, Invesco भी नहीं है। इसके ओनर जो है वो पब्लिक शेयर होल्डर हैं, ढाई लाख पब्लिक शेयर होल्डर भारत के लोग हैं। उनको तय करने दीजिए कि क्या वो सोनी के साथ रहना चाहेंगे या Invesco के साथ जो उन्होंने पास डील है जो छुपा रहे हैं उसको सामने लाके वो करना चाहेंगे।
बिल्कुल सुभाष जी, और हम भी अगले दो तीन महीने जो ये समय है आपका सोनी के डील के साथ और सरकार की द्वारा अगर कोई हस्तक्षेप की जाती है तो उस पर नजर रखेंगे। आपने आज हमें समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।